So Hello Guys, Welcome back to the channel आज है 25 October और आज तो पहर दो बजे तक जिस जिस बच्चे ने फर्स्ट अलोट्मेंट लिस्ट में अलोट हुए कॉलेजिस की फीस पे कर दी है उनका एड्मिशन 100% कनफर्म हो चुका है आप लोगों का एड्मिशन डेली उनिवर्सिटी में 100% कनफर्म हो चुका है और आप क्लासिस 2nd November से स्टार्ट हो जाएंगी and congratulations to you all and welcome to डेली उनिवर्सिटी अब इसके बाद ये अपडेट था कि आज शाम 5 बजे आपको vacant seats display होंगी जो की अब extend हो चुकी है कल सुबह 10 बजे मतलब 26 October morning 10 a.m आपकी vacant seats को display किया जाएगा आपके portal पर और इसके अलावा मैं आपको एक important जीज़ बता दू कि जिस बच्चे को first cutoff में first allotment list में college offer हुआ था और उसने 25 October दोपहर 2 बजे से पहले fees pay नहीं करी of course उसके बाद तो fees pay ही नहीं कर पाएगा तो student को डेली उनिवर्सिटी के admission procedure से ही बाहर कर दिया जाएगा means first second third allotment किसी में भी उसे कोई college allot नहीं होगा I hope उसे spot allotment में participate करने दिया जाएगा हाँ तो कल सुबह 10 बजे यानि 26 October को आपकी display होगी vacant seats and उसी time same 10 बजे ही आपकी window open हो जाएगी preferences change करने के लिए आपकी जो higher preferences है उन्हें आप फिर से reorder कर सकते हो कुछ भी new college या course add नहीं कर सकते remove नहीं कर सकते only reorder कर सकते हो अब अगर आपको reorder करवाना है तो I know market में काफी सारे ऐसे लोग है जो आपसे 500,000 रुपीज लेकि आपकी preferences को reorder कर रहे हैं आपकी preferences को बता रहे हैं आपको क्या होना चाहिए बट नहीं नीचे description में और pinned comment में आपको एक telegram group का link मिलेगा उसे join कर लो 100% free है मैं खुद आपकी higher preferences basically top 10 preferences को reorder करूँगा so that आपको colleges मिलने के chances बढ़ जाएं CUT की market में सबसे पहले हो रहा है basically Delhi University के admission procedure में मैं आपके साथ पूरे टाइम बना रहूंगा और आप से एक पैसा चार्ज नहीं करने वाला आपकी preferences को रियोडर मैं खुद करके दूँगा जो आपकी preference window है जिसमें आपको अपनी preferences को रियोडर करना है वो कल सुबह 10 बजे यानि 26 October morning 10 a.m. से लेकर 27 October शाम 5 बज़े से पहले तक open रहेगी almost आपके पस दो दिन हो जाएंगे 26 and 27 शाम तक तो आपको अच्छे से वहाँ पर प्रिफरेंसे रियोडर करनी है और इससे पहले टेलिग्राम ग्रूप जोइन करना है आपकी प्रिफरेंसे को प्री में आप रियोडर करवा सको उसके बाद 28 और 29 October को आपको कुस नहीं करना चिल करना है second cutoff list का wait करना है और आपकी 30 October को second allotment list display हो जाएगी आपको कौन से colleges मिले हैं मिलने वाले हैं second cutoff में वह आपको 30 October को पता चलेगा जिस student को first cutoff में कोई college नहीं मिला है उसे भी पता चलेगा और जिस बच्चे ने upgrade को option चूज करा है उन students को भी कुछ ना कुछ नया college जरूर अलोट होगा this is a totally 100% free service आपको telegram group join करना है join करने के बाद आपको मेरे personal number पे message करना है आपको पता चल जाएगा क्या है मेरा number जाहिए वो आपको मुझे बताना है और मैं अपने according आपको बताऊंगा कि आपकी preferences में कोई changes required है या नहीं है तो यह 100% में free करने वाला हूं I know काफी तारे students हैं जो यही same चीज कहीं और ले रहे हैं 500,000 rupees में that is good but मैं वही चीज आपको 100% free देने वाला हूं Instagram group join करो सभी स्टूडेंट जितना जल्दी हो सके बाकी आज के लिए इतना ही चैनल को सब्स्राइब कर दो because every Vidyarthi subscribes a discovery